नमस्कार, TV9 Delhi NCR देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूँ प्रतिज्ञा कश्यप। आइए देखते हैं Delhi NCR टॉप नाइन। गृह मंत्रालय ने Rajiv Gandhi Foundation का लाइसेंस तीन साल के लिए रद्द कर दिया है। आरजीएफ पर विदेशी फंडिंग कानून के उल्लंघन का आरोप लगा है। आरजीएफ का एफसीआरए लाइसेंस रद्द होने के बाद अब ये ट्रस्ट तीन साल तक विदेश से चंदा नहीं ले पाएगा और ट्रस्ट अपने पास जमा राशि में से सिर्फ पच्चीस फीसदी ही खर्च कर सकता है। Rajiv Gandhi Foundation महिलाओं, बच्चों और अक्षम लोगों के लिए स्वास्थ्य, विज्ञान और शिक्षा के क्षेत्र में काम करती है। सोनिया गांधी आरजीएफ की अध्यक्ष है। बाकी ट्रस्टियों में पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह, पूर्व वित्त मंत्री पी चिदम्बरम, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी के नाम शामिल हैं। आरजीएफ की स्थापना 1991 में हुई थी। दिवाली के मौके पर इंद्रेश कुमार दिल्ली स्थित हजरत निजामुद्दीन औलिया की दरगाह पहुँचे, जहाँ उन्होंने चादर पोशी की और जश्न चिराग में शामिल हुए और देश में अमन, आपसी भाईचारा और सौहार्द की दुआ मांगी। मीडिया से बातचीत में इंद्रेश कुमार ने कहा, दीपावली भारत सहित पूरे विश्व में मनाई जाती है। दिवाली त्यौहार मनाने से घर में खुशियां और समृद्धि आती है। ये मजहबों की दूरियां मिटाता है। इससे पहले आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत भी मस्जिद गए थे। पीएम मोदी के मुफ्त रेवड़ी वाले बयान पर दिल्ली के सीएम arvindkejriwal ने निशाना साधा है। केजरीवाल ने ट्वीट कर लिखा कि लोग महँगाई से बहुत ज्यादा परेशान हैं। जनता को मुफ्त शिक्षा, मुफ्त इलाज, मुफ्त दवाइयां, बिजली क्यों नहीं मिलनी चाहिए? नेताओं को भी तो इतनी फ्री सुविधाएँ मिलती हैं। कितने अमीरों के बैंकों के कर्जे माफ किए गए। बार बार मुफ्त की रेवड़ी बोलकर जनता का अपमान मत कीजिए। दिल्ली में पटाखे पर प्रतिबंध को लेकर हो रही राजनीति पर पर्यावरण मंत्री गोपाल राय ने बयान दिया है। गोपाल राय ने कहा है कि राजनीति करने वालों को राजनीति मुबारक, लोगों की जिंदगी बचाना हमारी प्राथमिकता है। इस मामले को लेकर कुछ लोग सुप्रीम कोर्ट में भी गए थे। कोर्ट के फैसले के बाद अब कोई डिबेट नहीं बची है। आम आदमी पार्टी के विधायक आतिशी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर संबित पात्रा को आईटीडीसी के चेयरमैन पद से हटाने की मांग की है। आपने पर्यटन मंत्री जी किशन रेड्डी और सीवीसी को पत्र भेजकर संबित पात्रा को हटाने की मांग की है। आतिशी ने कहा है कि जब कोई आईटीडीसी के चेयरमैन पद पर नियुक्त होता है तो वो पब्लिक सर्वेंट हो जाता है। वो किसी भी राजनीतिक पार्टी से जुड़कर नहीं रह सकता और ना ही किसी पार्टी के लिए प्रचार कर सकता है। संबित पात्रा को तीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस को आईटीडीसी का चेयरमैन नियुक्त किया गया था। दिवाली से पहले Delhi NCR में डेंगू का कहर जारी है। अस्पतालों में डेंगू के मरीजों की संख्या लगातार बढ़ रही है। mcd के मुताबिक अक्टूबर में अभी तक डेंगू के 1600 से ज्यादा मामले सामने आ चुके हैं। दिल्ली नगर निगम ने अपने स्कूलों में छात्रों की योग्यता के स्तर का आकलन करने के लिए skill based mid term exams को आयोजित किया है। छात्रों की प्रोग्रेस report 28 अक्टूबर को उनके माता-पिता को सौंप दी जाएगी। हिमाचल प्रदेश विधानसभा के लिए आम आदमी पार्टी ने स्टार प्रचारकों की लिस्ट जारी कर दी है। आम आदमी पार्टी ने स्टार प्रचारकों में कई बड़े चेहरों को शामिल किया है। दिल्ली के मुख्यमंत्री arvindkejriwal, डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया, भगवंत मान समेत 20 को स्टार प्रचारक बनाया गया है। वहीं मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में जेल में बंद सत्येंद्र जैन का नाम भी स्टार प्रचारकों में शामिल है।
ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज से निपटने के लिए दिल्ली रैंडोनर्स ने दिल्ली से कोलकाता तक साइकिल चलाई। साइकिल के महत्व को बताने के लिए दिल्ली रैंडोनर्स ने रोटरी क्लब ऑफ कोलकाता के सहयोग से साइकिल यात्रा निकाली। दिल्ली रैंडोनर्स की साइकिल यात्रा 15 अक्टूबर को दिल्ली से शुरू हुई और चार रात पाँच दिन में कोलकाता पहुंची। दिल्ली रैंडोनर्स की ये साइकिल यात्रा भारत की सबसे बड़ी साइकिल यात्राओं में से एक है। इसी के साथ दिल्ली एनसीआर टॉप नाइन में फिलहाल इतना ही। बाकी सारी तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए TV9 Delhi NCR. नमस्कार।
Delhi NCR की हर छोटी बड़ी खबर जानने के लिए सब्सक्राइब करें अपना पसंदीदा channel TV nine Delhi NCR. साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएँ, जिससे हर खबर सबसे पहले पहुँचे आप तक। फेसबुक पर हमें सर्च करें at the rate T V nine Delhi N C R. वहीं ट्विटर पर हमें फॉलो करें at the rate T V nine Delhi N C R पर और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करने के लिए सर्च करें at the rate T V nine Delhi N C R.